है यह लो बैचों देखा लाश्ट क्लास में हम बढ़ चुके थे इंटिग्रेशन डिफ्रेंशेशन ठीक है और वेलस्टी एंड एचलेरेशन ठीक है बच्छो आज का हमाना में टुपिक है इस्क्रमेशन आफ मोशन ठीक है बच्छों आपने प्रता नें त्लास के अंदर व सब्सक्रमेशन ठीक है तो सब्सक्रमेशन मतलब प्रूफ इंकम डिराइव कैसे करें डिराइव कैसे करें इससे पहले मुझे बताओ चैट बोक्स में की विजिविल्टी क्लियर है क्या मेरी साउंड आपको प्रॉपर वे में आ रही है चैट बाउस में लिखके बताओ एक बात पटाफट क्लियर है ओके दन देखो बच्चों इक्विशन ऑफ मोशन बच्चों इसका जो डरिवेशन होता है उसके दो होते हैं मैथड एक तो होता है ग्राफिकल मैथड और एक होता है कैल्कुलस मैथड हम जो अभी आज पढ़ अधिकल मैथड ठीक है देखो हमने एक ग्राफ एजुम किया है जो किसकी बिटीव इन है टाइम एंड को वैलोसिटी के मतलब बच्चों हमने पढ़ा था पैदे भी यूनिफॉर्म मोशन जदा है उसके कर्डिंग हमने क्या पढ़ा था यूनिफॉर्म वैलसिटी एंड य एक बाम मैख लगालो अब आरी देखो वर्स के लिए टी अब तो मिन था मैक लगा लिए अब ठीक है वर्स के लिए टी चेक हो जड़ा एक बार अब ठीक है ओके यहां दोखो बच्चो हमने एक एक इग्जाम्पल यहां है यूनिफॉर्म मोशन का यहां कहें यूनिफॉर्म एक्ष्लेरेशन को हमने एजुम किया है बच्चो एक्ष्लेरेशन आप लोग पढ़ चके हो प्या होता है डी वी बाई डी टी ठीक है जहां इसको हम क्या बोलेंगे चेंज इन वेलासिटी चेंज इन वेलासिटी ठीक है ओडी टी को हमने कहा था टाइम इंटरवैल मैंने शॉटव्य में लिखा है यह भी हाफलाल टी डॉट आइडाट अब धान दो जो मैं कहना चाह रहा हूँ अगर हमने सेम टाइंटरवैल में ठ चेंज किया है तो ऐसे motion को हम क्या बोलते हैं uniform acceleration बोलते हैं जैसे जाह दखो changing velocity को बच्चों हम लिखेंगे final velocity मायनस इनीसपियों velocity जिय क्वर्चिते हिएस्मोल यू इकतलब v टाइम की बाग करते हैं बच्चों यहां पर हम टाइम कितना माल लेंगे इनिशल टाइम टी-वन फैनल टाइम टी-टू इस्टरडी के लिए ठीक है यहां तक को दिक्कत तो नहीं है चैड़ बॉक्स में लिखके बताओ फॉटाफट चैड़ बॉक्स में अच्छलेशन का फॉर्मला है हमने जो पढ़ा था थर्ड लास्ट वीडियो में ठीक है चेंज इन वैलस्टी पर निट टाइम इंटर्वेल चैड़ बॉक्स में बताओ फॉटाफट इस फॉर्मला में कोई दिक्कत तो नहीं है ओके डन अब धान दो तो दुखों यह जो करना पड़ता है क्या करना पड़ता है रिप्रेजेंट और हमेशा लाइफ में धान रखो के आमेटिक्स के अंदर जहां भी आपको नाम दिखाई दे मतलब लिखाओने जड़ा है कहें भी इनिशियल टाइम इनिशियल टाइम समझ जना टीवन की वाइउ कितनी है जीरो से तो यहां बच्चों हम एक ऐसा पॉइंट जूम करेंगे जहां टाइम तो कितना हो जाएगा जीरो हो जाएगा और इनीशियल वेलेश्टी को हमने रिप्रेजेंट किया किस से स्मॉल यू से ठीक है और बच्चों स्ट्रडी के लिए हमने माना है कि टी टू जो है वह फाइनल ठीक है टाइम है जिसका हम ओनली सिंपल में शो करेंगे स्मॉल प्रकों से मतलब जितने टाइम में वेलेश्टी में का hope m हुआ तो हमने माना इस औरिजिन पे और जिन से यहां पर में पास यह पॉइंट है यहां पर में पास टाइम की जो वैल्यू हो कितनी है स्मॉल टी कॉमा जीरो यह में पास हो गया कोडिनेट टाइम का अब इस टाइम की करिस्पोंडिंग अगर आप बात कर रहे हो यूनिफॉर्म एशलेरेशन की तो वैलस्ट्री में हम चेंज करेंगे इक्वली इसलिए बच्चों हमारे पास ग्राफ कैसा आएगा स्टेट उसे अगर ही में पास लेट स्पोंड पी है यह वाला पॉइंट पर में पास पॉइंट क्या है क्यूं है तो इस पॉइंट पर जो वैलस्टी है उसको हमने रिप्रेजंट किया कि से जिरो कॉमा स्मॉल वी से अब यह बता हुए ग्राफ समझ में आया यह नहीं आया कि यह क्या बुलना चाह रहा है क्योंकि आपके बच्चों बेसिक अगर अच्छे होंगे ना तो दिक्कत नहीं आएगी बताऊ ज़रा एक बार इस ग्राफ में कोई दिक्कत तो नहीं है ये ग्राफिक ज़स्ट इजामपल है किसका यूनिफॉर्म एस्चलिरेशन का इस स्मॉल है र चोड़ते हो गाड़ी का लेट्स उसमें जो स्पीड शो कर रहा है वो शो कर रहा है टैन किलोमेटर पर आवर माले तो मैंने अभी क्या बोला इनीशल टाइम को हमेशा में थोरी में कितना माना है जीरो सेकंड ठीक है तो बच्चों आप ऐसा मानलो की यू कह है इस दा वैल ज़ुकते अब कितनी कर ली। उनषय थहा है तुछ एल कह थिए अब कितनी है स्पाइफ तो 45 कि को सिवलिवे इन की वैल्यू है स्मौल वी को ब्रचों पढ़ते हैं वालसटी एट्टी इकोल तूडी सेकंड तीस सेकंड तीस ही सगेंड पे कितनी वैलकित फ्रलस्टी होग तो जितने टाइम इंटरेल में दो जीरो से कितना वा टी जीरो से टी यह तो क्या चोकर रहेगा स्केल और टाइम एक्सिष और स्ट बताओ अब आया निया समझ में जा मैं कोई दूसरा एजामपल दू समझने के लिए यह भी तरके प्रिफश्य में आया या नहीं है यह इस्मोल यू है और यह कह वी अगर बच्चों में घुमा दिया है तो वह वी है घुमावा नहीं है तो वह कह स्मॉल यू बताओ फटाफट चैट बोक्स में आ फिर मैं दूसरे एजामपल द आगया आगया बड़े दूसरे एजामपल लो एक बार ओके चलो ठीक है इसको चलो आप भूल जाओ जहां दो आपने ओम स्लो पड़ा था टैन क्लास केंदर क्या पड़ा था ओम स्लो आपको सिखाया गया था अगर वोल्टेज में करते हैं क्या करते हैं वोल्टेज में उसी रश्युमें क्रैंट भी का होती एंक्रीज होती ए तैसे let's suppose 0,0 origin पे आपको पता है वीभी क्या होगा जीरो वोल्ट होगा क्रैंट भी क्या होगी 0 A अब लेट सबोस आपने 0 god वोल्ट से 1 v qualité का voltage आपने का बढ़ा दिया शेक्षी है और उसके वाधार से साइक्रिट में ज्यो कर्रेंट फ्लो होई आपने चेक किया i'm gonna ये अबस आई हमारे पास में देखो चरहा है एक बार इस कोडिनेट को आप यहां पे लेकिए थे इसको आप पाले कि यहां पे यहां में पासे क्या बन गया मतलब कोडिनेट है इस पोईंट चले की कितनी कर दिया तो उसी कारेसपॉन्ड वोर्ट को बढ़ाया deal value 1 मतलब पहले 1 वोल्ट था आपने दुबरा कितना कर दिया 2 वोल्ट कर दिया तो उसी corresponding आपने दिखों वोल्टिज्टा किया है जस्ट डबल किया है जस्ट डबल तो जो current की value है जो 0.5 ampere थी अब वो क्या हो जानी चाहिए जस्ट डबल हो जानी चाहिए 1 ampere हो जानी चाहिए तो इसे corresponding हमें जो point मिलेगा वो कहां मिलेगा let's suppose हमें का मिला इस point पर मालने तो आपने पड़ा था state line और में ग्राफ थासम सिकर्वी के दम यह भूल जाओ सब कुछ आप तो बात करो ओम स्लो के यह समझ में आया या नहीं आया यह यह समझ में आई यह समझ में आई यह सर कंफर्म और के ड़न अधन दो अब इसी ग्राफ को बच्चों मैं रिप्लेस कर रहा हूं किससे टाइम से ठीक है और इसी को मैं रिप्लेस कर रहा हूं किससे वैलेसटी से ठीक है औरी जो बच्चों वैल्यूज है मेरे पास वंवोट ट्वोट मान लेते हैं एक बार यह कहा है वं शेकंड है औरी कहा है टू साइकंड है तो ध्यान दो जो मैं कहना चाहरा हूं पहले यह था यूनिफॉर्म का ग्राफ अब जैसे इसको मैंने वैलस्टी टाइम के शो में किया तो बच्चो ऐसे मोशन को हम कहते हैं यूनिफॉर्म मोशन तीक है मतलब जितने टैम में जितना आपने इंक्रीमन metabolismo किया है किसमें टैम इंटराल में उसी रेशुस से म। वैलस्ट्र किया हैं इंकुर्ज हो जाएं क्या हूँ आपने टैम को में तो यूनिफॉर्म आशिल्ररेशन, उस मोशन में जो यूश्ल वैल्यू के रहेगी, कॉंशेंट रहेगी, ठीक है, अब ये तो आपको समझ में आ गया होगा, कि स्टेट लाइन क्या शो करती है, यूनिफॉर्म मोशन, ठीक है, यहाँ देखो, स्टेट लाइन को मैंने यहाँ ड्रो नहीं किया, जीरो से ड्रो नहीं किया, ठीक है, जब कि म मानना है, तो इस लाइन की स्टेटिंग आप कहां से लोगे, और ये स्टेटन कहां ड्रो हो जाएगी, इस ओक्यू क्या हो जाएगी, ठीक है, तो आप ऐसा मानलों फिटाफट, कि पी से क्यू अगर पार्टिकल जा रहा है, तो पॉइंट पी पर जो इनिशल वेलस्टी है, जिस रफ्तार से उसने अपना मोशन शुरू किया है, वो क्या है, स्मॉल यू है, और जिस वेलस्टी से अपना वो मोशन को एंड करेगा, वो मेरे पास क्या है, स्मॉल वी है, ठीक है, अब बताओ, अब तो आ गया होगा, समझे में, इस लेंग्वेज की एक प्रेटिकल ल अब ज्यान दो, साबश, जहां भी नहीं है, मुझे बोल देना, आपको फिलिक्स समझनी है, पढ़नी नहीं है, पढ़ने समझने में फर्ग होता है, ठीक है, अब देखो, तो हमने ग्राफ लिया, पी प्रेंट का शुकर का इनिशियल कंडिशन, क्यू प्रेंट का शुकर क होता है, मतलब फर्ष्ट कुशन को हमें जो प्रूफ करना होता है, उसके लिए हम अपलाए करते हैं, डेफिनेशन ओफ एचलरेशन, या फिर फॉर्मूला ओफ एचलरेशन, यहां पर लिखोगे, मैं लिखता मेरा हाथ में दोर दिक्कत आ रही है, आप यहां पर लिखोग वी मैनस यू तो मेरे पास चलो हो गया, कोई दिक्कत नहीं है, अब टी वन का मतलब इनिशल टाइम, जिस टाइम पर पार्टिकल शुरू कर रहा था अपना मोशन, इसको मैंने क्या माना बच्चों, जीरो सेकेंड, चूंकि पॉइंट पी पर टाइम की वैल्यू कितनी है, जीरो है, ठीक है। अब पॉइंट क्यू पर टाइम की वैल्यू है? कितनी है is resist 2 Leightime कहा है, वह क्या बन जाएगा? Small T बन जाएगा तो V-U अबन में क्याएगा? ती बनेगा, इसको हमने लिख भी मैनस यूंग क्तना टी कितना यह दक्चों मेरे पास by cross product कितना आएगा? कितना हैगा वी इकवर टू यू पलस एंट में कितना टे यह लो यह बच्चा मारे पास हो गई फर्स्ट इक्विशन आफ मोशन ठीक है इसको मुने डिराइफ कर दिया है अब मुझे बताओ इसमें कोई दिक्कत है या नहीं है यहां तक यहां पर आप लिखोगे इट इस दा फर्स्ट इक्विशन आफ मोशन ठीक है चैड़ वक्स में बताओ फटाफट उसमें कोई दिक्कत तो नहीं आ रही आपको कि आगे बड़े हेलो हुँ हो के उसा मिस्ट्रे को इसमें ने ट्रॉक परल्म चल रही है हाँ भी अब देखो बच्चों अब हम बात करेंगे किसकी सेकेंड डिक्विशन आफ मोशन की हां हां हमाद ही सवांट आज रही कहें डिक्विशन आफ मोशन को डिरायव करेंगे ठीक है किसको सेकेंड़ रिक्विशन आफ मोशन को बड़े बड़े धान सुनना भी इसमें खास बात है बच्छों हमिशे लाइफ में धान रखो एरिया अंडर दा लाइन एरिया और कर्व तो रैटिंग आपको बिकार नजर आएगी रैटिंग ठीक है इसके लिए खेद है लाइन और कर गेफ्स डिस्प्लेस्मेंट अभी मेरा यह बा हाँ भी देखो एरिया अंडर दा लाइन और कर्व ठीक है गेफ्स डिस्प्लेस्मेंट इसका दखो बच्छों मतलब क्या होता है ध्यान सुनो पहला को मैं एजांपल दूंगा एक फिर रहां पर अप्लाय करेंगे इसको ठीक है ध्यान दो बच्छों दुनिया में कोई भी लो आप ग्राफ जिसमें वैलस्टी और टाइम के बिच में कोई भी कर्व या लाइन क्या हो प्रेजेंट हो कोई भी लाइन कैसी पर उसती है यह मालनो में पस एक ट्रेंगल फॉर्म हो गया लेट सुपोस्ट आप से का जाए इस पॉइंट पर जो वैलस्टी है इसकी वैल पर सेकेंट अब ठीक है यह जो पॉइंट बच्चों लेट सुपोस्ट है में टाइम की वैल्यू है कितनी सिक्स सेकेंट ठीक है आप से का जाए इस लैन के नीचे जो भी एरिया है इसको फैंड आउट कीजिए क्या कीजिए फैंड डॉट ठीक है धंद आपनी क्या लिखा आपने लिखा एरिया ओफ रेटेंगल ट्रेंगल का आपने जिस जब इस एरिया को फैंड आउट किया यहां पर अपलाय किया आगे पास बच्चों यूनिट जो होगी इसकी वो मीटर में आएगी मीटर स्क्वाइर में नहीं आएगी चेक कर लिजिए यहां मैंने हाफ लि सिक्स सेकिन्ड सिक्स ऐसंट में यह क्या हईट है और कि प्ली मीटर पर सेकिंड यहां देखो मैंने लिखा बच्चों फूर मीटर पर सेकंड तुज़रा आगोंतने क्या हो जाएगा कैन से Thirty l गए तो आप ध्यृन को वेँल मीटर क्या वगा एंसर आएगा आज तक इस की unit क्या थी? meter square. आपने पढ़ा है, dimensions भी हम पढ़ चुके, पर यहां पर unit क्या रही है? meter क्या रही है. meter होती किसकी है? displacement की या फिर distance की. हम पढ़ रहे है physical quantities जो कैसी है, vector है. तो हमने क्या बुला? distance नहीं बुला. हमने क्या बुला? displacement. ठीक है? तो यह बताओ मुझे, यह concept समझ में आया या नहीं आया? chat box में बताओ. ताकि मैं इस concept को कहाँ apply करूँ? graph के अंदर. second of motion क्या करेंगे? derive करेंगे. बताओ जरा फिटाफट एक बार chat box में. बताओ बताओ सबश. येस. ओके, done. अब दोखो, हम इसको रप कर रहा हूँ. ठीक है? अब यही concept बच्चों हम apply करते हैं कहाँ पे? इस VT graph में. ठीक है? कैसे apply करेंगे? जहां दो. मैं यह पूरा रप कर रहा हूँ. पार्ट नमर्ट टू शू कर रहेंगे अपने से लिए. ओके, आप देखो बच्चों, अब यह लाइन हो गई. लाइन की नीचे का एरिया कौन सा है? यह पूरा है? कम्प्रेटली. तो बच्चों, आपने पुड़ा था ट्रैपेजियम, जिमेट्रिक अंदर. ओ, ए, क्यू, पी, यहां एक है, ट्रैपेजियम है. ठीक है? यहां दोखों, मैंने कहा लिखा? मैंने सिंपल वे में लिखा, एरिया अंडरलाइन, एरिया अंडर लाइन, कौन सी लाइन? पी क्यों. ठीक है? इस इकवल टू, आपको तो विजीवल नीचों नी नहीं हो रहा. एक यह चुलों यहां ठीक है एरिया अंडर लाइन पीक्यूंग अब विजिवल है ठीक है इसको पूच्छ मैंने लिखा एरिया ओफ ट्रैपजियम एरिया ओफ ट्रैपजियम और इसका नाम भी आप मेंशन करोगे एक्जाम में टेस्ट के अंदर मतलब ट्रैपजियम अब मे आप दो ओपी क्यूँए याफी कहले दो ओए क्यूपी कोई दिक्कत नहीं है ओए पी ओए क्यूपी यह लो अब ठीक है आगे बड़े ठीक है अब दो बच्छों इसका फॉमला अगर आपको याद तो बहुत अच्छी बात है याद अगर नहीं है तो धान लखो जो मैं कह जाना चाहरा हूं कि एरिया आफ ट्रेपेजिम का बच्छों फॉमला था हमारे पास हाफ इंटु में क्या था डिस्टेंस बिट्वीन बोथ पैरलल लाइन्स यहां बच्छों ओपी पैरलल है किसके एक यू के तो इनके बच्छों में कितना डिस्टेंस है इस मॉल टीक है यहां सियां तक की जो लेंथ हो कितनी बड़ा था सम ऑफ पैरलल लाइन्स मतला जो दुनों लाइन्स पैरलल है इन दुनों का सम इसकी बच्छों जो दुखों लेंथ कितनी है स्मॉल यू है इसकी कितनी है स्मॉल वी है तो स्मॉल वी पलस स्मॉल यू होगा नहीं होगा इ एरिया अंडर दर लाइन पी क्यू है अगर वो डिस्पेस्मेंट के इकवल होता है वी टी ग्राफ में बच्चों में नहीं हापे सिंबल लिया स्मॉल एस तो मेरे पास एकॉल टू क्या बनेगा हाफ टी इंटू में वी ऐसा आएगा नहीं आएगा चैट बक्स में बताओ यह अ एरिया अफ ट्रेपेजियम ओ एक्यू पी डिस्टेंस बिविन बहुत पैडलर लाइन इसमॉल टी सम फ बहुत पैडलर लाइन इसकी लेंग कितनी है यू स्की लेंग कितनी है स्मॉल वी बलर आ रही है कि इस पीड बलगारी है अग्या नहीं दो मेरा पर नेक्टर ठर्टी चल रहा है आपके आप नेक्टर थरा इशू आ रहा होगा यह बचा करो दूबरा है यह मतलब यह विजिबल नहीं है कि ऐसे कोल टू हाफ कि इंटिमेटी कि इंटिमेटी कि इंटिमेटी प्लस यू बाकी लोग बताओ फटावट अब ठीक है हाँ अब यह बताओ यह फॉर्मला समझ में आ गया जामा दूबरा समझ जाओं कैसे आया है क्योंकि डेरिशन बहुत यह प्रोड़ें आगे बढ़ चले विजिबिलिटी ठीक है कोई दिक कर दिये हैं हम आगे बढ़े एक बार और देखो भई में दिवास में चलो मैं फॉर्मला लिग देता हूं मुझी डाइट बोल दिया करो कि सर्फ पहले लिखो हाँ चला कोई नहीं यहां दो बच्चो फॉर्मला था ट्रेपिजियम क अब ट्रेट लिखो फॉर्मला था एक एक बच्चों सम आफ सम आफ पैरलल साइट यह फॉर्मला को याद रखना पड़ेगा अब लगाओ त्युमाग ट्रेपिजिम कों सा है ओ एक्यू पी इसमें पैरलल साइट कों सी है ओए पैलल थूरी ना एपी क्यू के नहीं है ना ओपी और एक्यू इनकी लेंथ का हमें सम लेना है सम इसकी लेंथ कितनी है स्मॉल वी की एकवल चेक करो यह पूरा क्या है स्मॉल वी है ठीक है और यह पूरा क्या है स्मॉल यू है तो वी प्लस यू क्या हो गया सम आफ पैरलल साइट फिर फिर में क्या होता है डिश्टें लेंथ के अंदर तो कितना है आप आगया आप देखो बचो ध्यान दो अब इस formula से हम second equation of motion को भी derive कर सकते हैं और third equation of motion को भी हम क्या कर सकते हैं derive कर सकते हैं कैसे करेंगे ध्यान दो अगर equation number first से इस formula में आपने put up किया v equal to u plus 80 क्या put up किया v equal to u plus 80 कहां पर इस formula में तो धंदो हमारे पास क्या आएगा हमारे पास आएगा बच्चो displacement half यहां पर constant है t normal way में जहां पर क्या लिखा हुआ है v v को मैंने क्या लिखा u plus 80 यह किसकी वल्य होगी t की plus में क्या है u है तो plus में कितना आएगा u तो बच्चो जड़ा ghost देखो आप बाहर हमारे पास क्या है t by 2 है t by 2 और u plus u दुनों add होंगे तो क्या बनाएंगे u to u plus में कितना 80 ठीक है और इस t by 2 को जो आप अंदर multiply करोगे तो 2 से 2 क्या होगा cancel out हो जाएगा और हमारे पास क्या आएगा ut फिर यह जो 1 by 2 है इससे into होगा तो क्या बनेगा 1 by 2 टी से into होगा तो क्या होगा acceleration into में कितना ती का square यह होता है बच्चो second equation of motion इतना आपको समझे में आया या नहीं आया मुझे बताओ फुटाफट जल्दी इस एक्विशन में हमने क्या पुट अप किया बाइफ फिर्स एक्विशन ओफ मोशन वे पुट वी एक्वल टू यू प्लस एटी इंसाइड दा ब्रैकेट दैन वी गेट दिस चैट बोक्स में बताओ फुटाफट यह आपको समझ में आया या नहीं आया कोई दिक्कत तो नहीं है राजकुमार अनुराग बाकी लोग का है भी आगया ओके डन तो इसके नीचे बच्चो आप लिखना अपने नोट्स के अंदर इट इस दा सैकंड इक्यविशन ओफ मोशन धान रहेगा ठीक है अब बच्चो हम बात करते हैं थर्ड इक्यविशन ओफ मोशन की ओके इशू ठीक है अब धान दो अब बच्चों हम बात करते हैं सेकंड इक्यूविशन ओफ सुरी थर्ड इक्यूविशन ओफ मोशन की जो बहुती इजी है और उसके लिए बच्चों आप यही फॉर्मला काम में लोगे कैसे काम में लेंगे ध्यान दो यह मेरे पास था मेंन फॉर्मला इसको लेट्स पूस मैंने नंबर दिया एक्यूशन नंबर टू ठीक है आगे देखो बाइफ इक्यूविशन ओफ मोशन बच्चों आपको पता होता है वी कोल टू यू प्लस एटी तो इस बार बच्चों यह इस फर्स्ट एक्यूशन से मैंने कह लिखा टी एक टू कितबकिना भींस मैंट यू अब इस ट को मुझे बच्चों पुट पूटक कर ना होताया कहां पर equation number two में इससे बच्चों हमें मिलेगी second इससे में मिलेगी third equation of motion कैसे मिलेगी धान दो left part में a की time है small s यह मेरे पास half हो गया कोई दिक्कत नहीं है t का expression मेरे पास कितना है v minus u upon में small a into फिर मेरे पास क्या time है sorry time हो चुका फिर मेरे पास into क्या हो रहा है v plus u अब आप दोखों बच्चों आप पढ़ चुके हैं 10th class में a plus b into a minus b का मतलब क्या होता है a square minus का b square तो यहाँ देखिए v plus u add हो रहा है v minus u minus हो रहा है तो इसका net answer कितना होगा v square minus का u square upon में 2 into क्या आएगा a तो कितना आएगा 2 into में a आएगा तो बस अब 2 a को by cross product किसे into करोगे displacement से into करोगे तो बच्चों simple सी बात है left arm में क्या बचेगा v square minus का u square equal to में कितना 2 a s बच्चों यह होती है third equation of motion ठीक है और यह हमने सब कुछ graph से derive किया है इसलिए इसका नाम क्या है graphical method कौन से method है graphical method अब मुझे बताओ chat box में इस third equation of motion में कोई दिक्कत है या नहीं है जल्दी बताओ क्योंकि अभी एक और चीज पढ़नी है by calculus method इस बताओ बच्चों फटाफट अब जड़ बख्स में बताओ लिक्कर यह वीज़ के थरा बलर आ रहा होगा रोश्णी थोड़ी कम आई वी स्क्रेमेनस का यू स्क्रेट इकूल टू एस no problem ओके डन और बाकी बच्चे बाकी स्टुडेंट्स जवानों रिप्लाई दो आ गया अब धारन सुनो मेरे बात अब मुझे चैटबक्स में यह बताओ आप लोग शाम को को सेवन थर्टी के बाद क्लास लेसते हो क्या लाइव क्लास मैं चाहरा हूं कि दिन में दो बार अपने टास लें एक तो इस टाइम पे वन फिफ्टीन पीम के आसपास और एक कब इवनिंग में भी सेवन थर्टी के आसपास आप लोग एगरी हो इस बात के लिए या फिर हम सिंगल टाइम ही क्लास लें बताओ जड़ा एक बार इससे आपको बेनिफिट में लेगा अपना कोर्स यूट्यूब पर चला जाएगा ठीक है बताओ कोई गिले शिक वे कोई दिक्कत चैट बाक्स में बताओ भी फटाफट क्योंकि यह दिखो बच्चो अभी हमने जो डेरिविशन किया है ना इक्यूवेशन ऑफ मोशन का अचलिक है यह था बाइग्राफिकल अभी मैंने आपको पताया दिया एकुर्ट है मेथड डेरिविशन ऑफ इक्यूवेशन ऑफ मोशन बाई यूजिंग कैल्कुलस मेथड है ठीक है रिविजन होगा क्या ना रिविजन नहीं समझे नहीं अफली एक्जाम से पहले पहले उनको भी हमको पूरा कवर कर देते हैं ठीक है तो चलो क्लास को भी खतम करते हैं आप लोगों को आगया है चलो अच्छी बात हो गई है फिर ठीक है तो ऐसा करते हैं कल की क्लास लेते हैं अपन नो प्रोलम ओकला भूल मजाना कलम अब इक्वेशन ऑफ मोशन हमें यही फॉर्मली डिराइव करने हैं बट बाइ यूजिंग चल्कुलस मैथर ठीक है ओके और कोई में कर आप कर रहे हो हम बच्छों यह बहुत हो सुनो बच्छों इक्वेशन ऑफ मोशन के ऊपर जो निमेरिकल से वह एंड लेस हैं मतलब उ इस अब बच्छों को सुल जो निया मुझे पूछिए जो बचे फांडेशन के भी कर रहे हैं सुल वह भी पूछिए को दिक्कत नहीं है आप अब साइब हैं ठीक हो जाए फिर मापको कराऊंगा बहुत सारे शीट्स तेक है अपना में जो अपना वह हतियार वह भी झाल